तो यहाँ पे सीबीएसई ने कुछ नई अनाउंसमेंट करी है जो कि रिगार्डिंग है Term 1 और Term 2 के स्टूडेंट्स के लिए। तो सीबीएसई के जो पासिंग रूल हैं कि कौन बच्चे पास होंगे, किन बच्चों को रिज़ल्ट मिलेगा। सबसे बात करते हैं रिज़ल्ट किसको मिलेगा, तो रिज़ल्ट उनको मिलेगा, मतलब एक तरह से बातें करी जा रही है कि ऐसे बच्चे, जैसे मान लो कोई बच्चे हैं जिसने Term 1 का एग्ज़ाम नहीं दिया है, ठीक है, ये एग्ज़ाम नहीं दिया और Term 2 का एग्ज़ाम उन्होंने दिया है, ठीक है, Term 2 का एग्ज़ाम दे दिया बच्चे ने, तो उनको जो है रिज़ल्ट मिलेगा, ठीक है। ऐसे बच्चे जिन्होंने Term 1 का एग्ज़ाम तो दिया है, ये दिया है, लेकिन Term 2 का एग्ज़ाम नहीं दिया, उनको भी Term 2 का एग्ज़ाम नहीं दिया, Term 1 का दिया है, उनको भी रिज़ल्ट मिलेगा। ऐसे बच्चे जिन्होंने दोनों ही नहीं दिया, मान लो ना Term 1 दिया ना Term 2 दिया, उनको रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। वो बच्चे ना कंपार्टमेंट के लिए भी एलिजिबल नहीं रहेंगे, ठीक है। उनको क्लास को रिपीट करना पड़ेगा, दोबारा से पूरी क्लास करनी पड़ेगी जिन्होंने ना Term 1 दिया है ना Term 2 दिया है। और कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने Term 1 पूरा दिया और Term 2 के कुछ सब्जेक्ट नहीं दिए, मान लो Term 1 तो पूरा दे दिया लेकिन Term 2 के मान लो एक दो सब्जेक्ट रह गए, तो उसके लिए बोर्ड कुछ अलग से कोई क्राइटेरिया वगैरह या रूल वगैरह तैयार करेगा जो बच्चों के फेवर में होगा, उसके अकॉर्डिंग आपका रिजल्ट बनेगा। तो ये आप सभी की थोड़ी अपडेट है आ, कि किस तरह रिजल्ट की प्रिपरेशन करी जा रही है। बाकी आप ध्यान रखें कि आपको कोशिश करने की आप एग्ज़ाम जो है वो सारे सब्जेक्ट के दें, पर अगर एक दो सब्जेक्ट रह जाते हैं Term 2 में तो शायद आपका कुछ और क्राइटेरिया से आपको रिजल्ट दिया जाएगा। लेकिन अभी के हिसाब से अगर आप दोनों में नहीं बैठे हो तो आपको कंपार्टमेंट एग्ज़ाम नहीं देने को मिलेगा, आपको पूरी क्लास फिर से रिपीट करनी पड़ेगी।